जगमाल जी ये आज एक बहुत विचारणिय विशय है कि जिस प्रकार से कॉंग्रेस का टॉप नित्रत्य डेस्परेट है कि कभी वो चीन के साथ बात करता है, कभी वो टर्की में अपना ओफिस खोलता है और तमाम वो ऐसी बात करता है कि जिससे ये प्रतीत होता है कि मोधी विरोध के चलते-चलते ये किस प्रकार से राष्ट विरोधी स्टैंड अपना लेता है जिस हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, वहाँ पर जितन परसाथ जैसे कदावर जमीनी नेताओं को साइड लाइन लगाकर प्रियंका वाडरा किसके कंदे पर हाथ रखती है? इमरान मसूद के और उसको जो है अपने शीर्ष टीम में जो है जगे देती है और जनता की जानकारी के लिए बता दूँ, यह वही इमरान मसूद है जिसके जबान पे, जिसके मन में मस्तिष्क में इतना जहर भरा है कि जो यह बोलता है कि नरेंद्र मोधी की बोटी बोटी कर दूँँआ आज देश के प्रधान मंत्री को देश के बाहर से इतना थ्रेट नहीं है, जितना इस देश के अंदर बैठे हुए, सत्ता की लालच में पागल हुए, सांड की तरह भटक रहे कॉंग्रेस क्यों से हैं आप बताए इमरान मसूद कौन सा ऐसा जन प्रतिनिदी है या ऐसा कौन सा बड़ा नेता हुआ कि इतने बड़े-बड़े कद्दावर नेताओं को साइड करकर जो है आज प्रसाद जैसे नेताओं को साइड करकर आज इमरान मसूद को जो है गले लगा लेती है गुजरात के अंदर समाम कॉंग्रेसी नेताओं को साइड लाइन लगा कर वो हार्दिक पटे जिसकी वीडियोज गूम रही हैं वो कमरे के अंदर कौन सा पार्टी का एजेंडा बना रहा था ऐसे नेताओं के हाथ में जब पार्टी की कमान लग जाए तो ये बंदर के हाथ में उत्रा देने जैसा ही है तो जो कॉंग्रेस का नेतरत है वो अपने दिशा से भटक चुका है ना उसकी दिशा का पता है ना उसको जशा का पता है जनता की नब्स तो उन्होंने पढ़ना छोड़े हुए लगबद 6 साल अधिक हो गए तो जब पार्टी का शीर्ष नेतरत या किसी हवाई जहाज के जब इंजन फेल हो जाता है तो उस हवाई जहाज को गिरने से कोई नहीं बचा सकते है तो कॉंग्रेस भी उसी स्थिती में है आज कॉंग्रेस को देखकर आप राम राम बोल सकते हो आप बचा नहीं बचा नहीं देखकर तो आज जो कॉंग्रेस के अंदर हो रहा है ना कोई नेता है ना नित्रत्व है ना कोई विचारधारा है क्या है विचारधारा जब दोकलाम का स्टैंड ओफ होता है तो राहूल गांधी चोरी छुपे चीनी राजनाइकों से मिलते हैं आज लद्दाख के अंदर स्टैंड ओफ हो रहा है तो राहूल गांधी जो है चीन की भाषा बोलते हैं पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं तो क्या विदेश निती के मामलों पर देश के सभी विपक्षी दलों को यह पेटी पॉलिटिक्स छोड़ कर देश हित्मे एक सुर्मे बात नहीं करनी चाहिए चीन का मुखपत्र ग्लोबल टाइम आज से 4-5 साल पहले एक लेख लिखता है कि हमें भारत से लड़ने के लिए गोला बारूद और PLA की आवशक्ता नहीं है हम तो वहाँ एक जो है अन्रेस्ट पैदा करके एक समाजिक अन्रेस्ट पैदा करके जो है जीत सकते हैं अभी कुछ दिनों पहले हुए इंकम टेक्स के ताबर तोड छापों से चीनी नागरिक और कुछ भारतिये लोगों की समलिल्टा में एक हजार करोड से अधिक की हवाला मनी हवाला रेकेट का परदा पाश हुआ तो आप क्या समझते हैं कि क्या बड़े लोगों के समरक्षड के बिना ये साथ कुछ हो पा रहा था जिस देश में सबसे पुरानी पाटी का पूरवध्यक्ष और उनकी मातो वरत्मान अध्यक्षा है वो चीन की बोली बोलने लग जाएं तो निश्चत रूप से देश खत्रे में है देश का प्रधान मंत्री खत्रे में है अभी तीन दिन पहले एक चैनल ने खुलासा किया कि देश के प्रधान मंत्री के ओपर जान का खत्रा है मैं भी मानता हूँ उनके ओपर जान का खत्रा है क्योंकि जिस प्रकार के रिस्क वाले काम वो कर रहे हैं उन्होंने इस देश के अंदर लूट मार मचा रहे आकरंताओं के रात की लींद उड़ा दिये दिन का चैन उड़ा दिये जो लोग पिछले 60-70 सालों से इस देश की संपत्ती को अपनी बाप की जागीर समझ करके करोडो रुपया और अरबो रुपया उठा रहे थे, उड़ा रहे थे आप बताईए आज इस देश के लोग देश के अंदर कॉंग्रेस पार्टी के लोग अंबानी और अदानी की सरकार कहते हुए जो है जुमले बनाते हैं, मजाग बनाते है पर आज देश ये सवाल कुस्ता है जगमाल जी वो लोग तो उद्योग पती थे उन्होंने उद्यम करके पैसा कमाया देश जानना चाता है कि सोनिया गांधी और रहूल गांधी का कौन सा व्यापार है कौन से उद्योग दंदे चलाते हैं तो हजारो करोड की संपत्री उनके पार तो अब ये हिपोक्रसी और देश की जंता को बरगलाने बहकाने का काम नहीं चलेगा आज इस देश का भले ही मेंस्ट्रीम मीडिया तुमारे इशारों पर नाजता हो तुमारे नरेटिव सेट करने का प्रयास करता हो देश के अंदर एक नकरात्मक महोल बनाने की कोशिश करता हो कमाल की हिपोक्रेसी है पूरे विश्व के अंदर आर्थवेवस्ता चर्मराई हुई है पूरे विश्व के लिए आर्थवेवस्ता चर्मराने का जो बेसिक कारण है वो कोरोना है परन्तु भारत के अंदर इस देश के तमाम बुद्धी जीवी नरेंद्र मोदी को उसका कारण बतावी क्या भारत आज विश्व में दूसरी या तीसरी बड़ी अर्थ वेवस्ता नहीं है जो सबसे ज़्यादा प्रभावित हुई है सबसे पहला और प्रभावी लॉक्डाउन इस देश ने किया नरेंद्र मोदी के नितलत करने जब पूरा देश, पूरे देश के उध्यम, पूरे देश के जो है उध्योग धन्दे स्टैंड स्टिल हो जाए तो जीडीपी का गिरना, जीडीपी का नकरात्मत हो जाना स्वभावित है देश की जनता समझ रही है, परन्तो इस कॉंग्रेस के लोग और हमारे पप्पु भाईया पता नहीं उनका बोध्धिक विकास कब होगा, नरेंद्र मोदी जी ने लोग सभा की पटल पर एक बहुत अच्छी बात कही थी, जो मैं आपके चैनल पर आज जोहराना चाहता हूं कि कुछ लोगों की उमर तो बढ़ जाती है, परन्तो बुद्धी नहीं बढ़ती है तो आज वही हाद कॉंग्रेस और उनके नितर्त्व के साथ हो रहा है कॉंग्रेस पाटी तो बूड़ी हो चली, कॉंग्रेस के निता भी जो है उमर में बड़े हो रहा है परन्तो उनकी बुद्धी का विकास रुखता है उनकी बुद्धी का विकास का रुखना देश के लिए तो चिंता जनक है ही परंतु इतना भी चिंता जनक नहीं है क्योंकि आज देश का नितृत्व जो है तुरक्षित हाथों में है परंतु निश्चित रूप से कॉंग्रेस पार्टी के विकास के लिए ये बहुत ज्यादा खतारनाक और चिंता जनक है जिस पर कॉंग्रेस के लोगों को कॉंग्रेस के नितृत्व को चिंता करने की जरूरत है जैसे हमारे राजस्थान के मुख्य मंत्री साह जो बहुत बड़े शुब चिंता के गांधी परिवार उनको उसके सोचना पड़ेगा विचार करना पड़ेगा क्योंकि काट की हांडी बार-बार नहीं चाड़ा